नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल education study point पर। दोस्तों, ये सुर्खियां तो बहुत अच्छी लग रही हैं कि सुखद तीन लाख शिक्षक बहाल होंगे, पर इसमें सच्चाई कितनी है, दावा कितना है, आइए आपको जूम करके दिखाते हैं। हर एक जो प्रमुख बिंदु हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, केवल एक मिनट के अंदर सारी बातें बता देंगे। की पॉइंट देखिए, अब अंतिम मुहर के बाद कैबिनेट में जल्द जाएगी नियमावली। दूसरा, स्वीकृत के बाद सातवें चरण की नियोजन प्रक्रिया होगी शुरू। ठीक है, और ये एक मेन पॉइंट यहाँ क्या लिखा गया है, अब चार की जगह एक ही नियमावली से होगी नियुक्ति और जिला स्तर पर एक ही नियुक्त प्राधिकार। ठीक है, तो आइए हम अब इसमें बातें कर लेते हैं कि भाई इस खबर की सच्चाई क्या है। खबर तो ठीक है, पर सच्चाई कितनी है इस पे बात करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, अगर इसमें हम यकीनन अगर मैं सच्चाई की बात करूं तो जो वैकेंसी देने वाले हैं ये तीन लाख देंगे कि नहीं देंगे ये तो तय नहीं है, पर इतना आप मान कर चलिए एक लाख तो आपको 2023 में देखने को मिलेगा और एक लाख वैकेंसी यानी कि एक लाख तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन पचास साठ हज़ार आपको 2024 के आसपास देखने को मिलेगा। ठीक है, और उसमें भी प्राइमरी अपर प्राइमरी कैटेगराइज्ड है, ऐसा नहीं है कि एक लाख में पूरी प्राइमरी की होगी। तो उसमें जो प्राइमरी की सीट होगी वो लगभग साठ हज़ार के आसपास होगी। कितना? साठ हज़ार। और बीस से पच्चीस हज़ार जो आपका होगा अपर प्राइमरी का, और उसमें दस पंद्रह हज़ार बाकी आपके ninth tenth high school graduation level वो उसमें शामिल होंगे। तो खबर तो ठीक है, पर अभी भी एक संशय बना हुआ है कि आखिर वैकेंसी ये कब आएगी। हालांकि आपके यहाँ चयन की प्रक्रिया बहुत ही गजब का है, बेहतर है, तो इंतजार कीजिए। जैसे ही कोई सटीक सूचना मिलती है आपको इस चैनल पर तुरंत सूचित किया जाएगा। ऐसे ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले इस चैनल पर मिल जाएगा, बिल्कुल सटीक information. Thank you, thank you so much.